Hello friends, welcome to geetakinnu.com. Geetakinnu.com में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं नारियल की बर्फ़ी, बहुत ही कम चीज़ों से और बिना घी तेल के। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत जल्दी बन जाती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो इसे बनाने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बेल आइकन दिखाई देगा जिसे आपको ज़रूर क्लिक करना है, ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर गैस पे एक कढ़ाई रखी है, इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ कप दूध। ये मेरा दूध पहले ही गर्म है। इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ कप चीनी। चीनी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। हम इसे अच्छे से पका लेंगे ताकि जो चीनी है वो घुल जाए। तो देख सकते हैं आप, चीनी हमारी अच्छे से घुल चुकी है दूध में। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ कप मिल्क पाउडर। किसी भी कंपनी का मिल्क पाउडर ले सकते हैं। और मिल्क पाउडर दो तरह का होता है, एक फीका होता है, एक मीठा होता है। तो अगर आप मीठा ले रहे हैं तो चीनी कम डालें। तो यहाँ पे मैंने फीका लिया है। तो इसे धीरे धीरे चलाते रहेंगे। इसमें थोड़े से लम्प्स बन जाते हैं तो आपको उसे मैश करते हुए चलाना है। तो ये देखिए, जो मिल्क पाउडर है वो हमारा अच्छे से घुल चुका है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ कप नारियल का बुरादा। ये मार्केट में इजीली मिल जाता है। आप चाहे तो घर में जो नारियल, सूखा नारियल आता है उसे भी ग्रे घिस के ले सकते हैं, कद्दूकस करके ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मार्केट का इस्तेमाल किया है। डेढ़ कप मैंने यहाँ पे नारियल का बुरादा लिया है। अगर आप ज़्यादा डालना चाहते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसे हम पकाते रहेंगे मीडियम फ्लेम पे जब तक कि ये बिल्कुल डो जैसा ना हो जाए और कढ़ाई छोड़ना स्टार्ट ना कर दे। तो आप देख सकते हैं मिक्सचर ने कढ़ाई छोड़ना स्टार्ट कर दिया है, ये इकट्ठा होता जा रहा है। तो ये देखिए, बिल्कुल ये कढ़ाई में नहीं चिपक रहा है। जब मैं इसे गोल गोल घुमा रही हूँ तो ये साथ साथ घूम रहा है। तो ये देख सकते हैं आप, एक लम्प की तरह बन गया है, एक डो की तरह बन गया है। तो अब हम गैस बंद कर देंगे। इससे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस ये कढ़ाई छोड़ना स्टार्ट कर दे, बस इतना ही पकाना है। और ये देखिए, आपको दिखाती हूँ किस तरीके से इकट्ठा होना शुरू हो गया है। तो गैस बंद कर देंगे और इसे हम साइड में रख देते हैं। तो अब मैंने ली है एक प्लेट, जिसमें भी आप बर्फ़ी जमाना चाहते हैं। मैंने यहाँ पर प्लेट का इस्तेमाल किया है, आप कोई भी बेकिंग टिन या ट्रे का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे मैंने हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर लिया है या फिर घी से। अगर आप नहीं लगाना चाहते ऑयल या घी तो आप बटर पेपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमें इस पर मिक्सचर डाल लिया है और मिक्सचर को हम बर्फ़ी की तरह स्प्रेड कर लेंगे, इसे फ्लैट कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हम इसे प्लेन कर लेंगे। अगर आपको लगे कि प्लेन नहीं हो रहा है तो आप स्पैचुला में हल्का सा घी या ऑयल लगा सकते हैं ताकि ये बिल्कुल प्लेन हो जाए।
तो इस तरीके से इसे स्क्वायर शेप दे देंगे। तो यहाँ पे मैंने हल्का सा घी का इस्तेमाल किया है इसे प्लेन करने के लिए। आप देख सकते हैं बिल्कुल प्लेन हो गया है। अब मैं इसके ऊपर लगाऊंगी ये सिल्वर फॉयल। यहाँ पे मैं ये चांदी का वर्क लगा रही हूँ जो मार्केट में इजीली मिल जाता है। आप चाहे तो अगर चांदी का वर्क नहीं लगाना चाहते हैं तो आप इस पर ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं। कोई भी मनपसंद ड्राई फ्रूट लगा दीजिए ऊपर। तो मैं इसे थोड़ा सा बाज़ार का लुक देने के लिए यहाँ पे इस चांदी का वर्क लगा रही हूँ। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से लगा लिया। अब इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे जब तक ये पूरा अच्छे से सेट ना हो जाए। तो ये देखिए ठंडा हो चुका है ये। इसे हम थोड़ा सा ट्रिम कर लेते हैं। अभी भी ये हल्का सा सॉफ्ट है क्योंकि गर्मी का टाइम है, थोड़ा सा सेट होने में टाइम लेता है। तो इसकी साइड्स को हम इस तरीके से ट्रिम कर लेंगे ताकि जो barfi की शेप्स है वो अच्छी आए। तो इस तरीके से साइड को निकाल दें, इसकी जो साइड्स हैं वो बराबर कर लेंगे। अब मैं इसमें कट लगा देती हूँ। जितने भी बड़े पीसेस आप रखना चाहते हैं उतने बड़े पीसेस आप काट सकते हैं। तो इस तरीके से कट लगा लें और मैं इसे थोड़ी देर फ्रिज में रख दूंगी ताकि अच्छे से सेट हो जाए और हमारे जो पीसेस हैं वो बिल्कुल अच्छे से निकलें। तो इसे मैंने फ्रिज में रख दिया था करीब आधे घंटे के लिए और आप देख सकते हैं अब जो barfi है वो बिल्कुल सेट हो चुकी है। मैं इसे निकाल के आपको दिखाती हूँ। अगर आप इसके नीचे बटर पेपर लगाएंगे तो इसे निकालना और भी इजी हो जाएगा क्योंकि ये फिर चिपकेगा नहीं नीचे। तो ये देखिए हमारे जो को हमारी coconut barfi है वो बिल्कुल रेडी हो गई है और इसमें हमने कोई घी तेल का इस्तेमाल नहीं किया है। तो बहुत ही टेस्टी लगती है। अक्सर मेरे पास शिकायत आती रहती कि आप बहुत ज़्यादा घी का यूज़ करते हैं मिठाइयों में, तो आज मैं उन लोगों के लिए ये मिठाई लेकर आई हूँ जो घी तेल नहीं खाना चाहते हैं, अवॉइड करते हैं। तो उन लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छी मिठाई है जिसमें मैंने घी का इस्तेमाल नहीं किया है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको पसंद आएगी। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।